वैसे तो हमारे देश में और हमारी परंपराओं में लाखों कहानियां हैं, लेकिन एक बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी है। वो कहानी ये कहती है कि एक दिन ब्रह्मा जी और विष्णु जी बातचीत कर रहे थे कि सबसे महान देव कौन है, और एकदम से एक शिवलिंग प्रकट हुआ जिसका ना ऊपर पे कोई अंत ना नीचे पे कोई अंत। तो विष्णु जी बन गए एक वराह और उन्होंने खोदना शुरू कर दिया ज़मीन को और नीचे जाना शुरू कर दिया देखने के लिए कि कहाँ तक है ये जो शिवलिंग है। और ब्रह्मा जी बन गए एक हंस और उन्होंने ऊपर की तरफ उड़ना शुरू कर दिया। तो ये एग्रीमेंट हुई थी कि जो पहले यहाँ ऊपर या नीचे ढूंढ लेगा वो सबसे महान देव होगा। लेकिन आप तो जानते हैं शिवलिंग, शिव जी का कोई आकार नहीं, कोई अंत नहीं, तो वो चलते रहे कई हजारों साल तक। ब्रह्मा जी ऊपर उड़ते गए हंस बन के, शिव जी नीचे खोदते गए जमीन को, लेकिन विष्णु जी खोदते गए जमीन को, लेकिन कोई हल नहीं निकल पाया, कोई अंत नहीं आया।
विष्णु जी खोदते गए।
तो फाइनली विष्णु जी ने कहा जी मुझसे तो नहीं हो पाएगा, अब ये, ये तो अनंत है, कभी अंत नहीं होने वाला। लेकिन ब्रह्मा जी जब ऊपर जा रहे थे तो एक फूल नीचे गिर रहा था, तो उन्होंने फूल को पकड़ा और फूल ने कहा जी मैं ऊपर से आया हूँ, लेकिन ये शिवलिंग बढ़ता जा रहा है, जिस स्पीड से आप ऊपर जा रहे हो उससे ज़्यादा तेजी से बढ़ रहा है, तो आप कभी नहीं पहुंचेंगे। तो ब्रह्मा जी नीचे आए और उन्होंने विष्णु जी को कहा ये देखिए फूल मैं लेके आया हूँ ऊपर से, तो मैं सबसे महान देव हूँ। तो कहा जाता है कि उसके बाद शिव जी प्रकट हुए और उन्होंने कहा कि अब ब्रह्मा जी की पूजा कहीं नहीं होगी। और ये है कहानी। तो ये सच है कि झूठ है ये हम नहीं जानते, लेकिन हम ये जानते हैं कि अब ब्रह्मा जी के मंदिर जो हैं वो बहुत कम है दुनिया में, और ये है उनमें से एक।
और ये जो है मंदिर पूरी लकड़ी से बना हुआ है, इसमें बहुत महीन शिल्पकारी भी है लकड़ पे। इसके पास पहुंचने के लिए आपको जब आप भुंटर पास करेंगे, जो एयरपोर्ट है कुल्लू मनाली का, वहां से थोड़ा आगे जाके मांडी बजौड़ा पे आप राइट लेंगे और बड़ी सुंदर स्टेट highway तेईस पे आप गाड़ी ऊपर पहाड़ों में पतली पतली नैरो रोड पे आप चला के आएंगे तो आपको राइट साइड पे ये बड़ा सुंदर मंदिर मिल जाएगा। जैसे आप अंदर आएंगे बिल्कुल ऐसे शांति हो जाती है।
जी हाँ, और इस समय हम बिल्कुल शांत, क्योंकि जो छोटे छोटे गांव हैं, पतली पतली सड़कें हैं, खूब जंगल के बीच में, मतलब कुदरत की ये बहुत ही खूबसूरत देन है ये जगह। हर तरफ पानी बह रहा है, झरने बह रहे हैं, और ऐसी खूबसूरती, बस इतनी सिंप्लिसिटी है, इतनी सादगी है इस खूबसूरती में कि इसको देख के पूरा मन भर जाता है, आपकी आत्मा तृप्त हो जाती है। और जब आप ऐसे फिर मंदिर देखें बहुत ही खूबसूरत, तो ये करा गया है पुराने हिमाचली स्टाइल में, इसके अंदर वुडन बीम्स के साथ आर्किटेक्चर है और ब्रह्मा जी की एक मूर्ति भी है। लेकिन ये पेड़ के पीछे जो आप देखेंगे, ये जो छोटा सा आपको मंदिर दिख रहा है, ये प्राचीन मंदिर है यहाँ पर ब्रह्मा जी का, कई सौ साल से, कोई नहीं जानता कितना पुराना है। तो इस मंदिर के देखा देखी करीब 16 या 20 साल पहले ये नया मंदिर बनाया गया यहाँ पर, और यहाँ पर कई करी गई मूर्ति की स्थापना। तो ये है कहानियाँ, और ऐसी कहानियाँ हिमाचल की वादियों में जिसे देवभूमि कहा जाता है, ये कई आपको कहानियाँ मिल जाएंगी यहाँ पर। बस थोड़ा सा समय निकालिए, ऐसी खूबसूरत जगह में आइए।
जल्दी में मत रहिए, जैसे कि ये भाई साहब है जो हॉर्न बजा रहे हैं जोर जोर से। आराम से घूमिए फिरिए और इन कहानियों का मजा लीजिए। पंडित जी वहाँ बैठे हैं कुछ दोस्तों के साथ, उनके साथ अगर आप बैठिए कहानियां सुनने बैठ जाएं तो रात हो जाएगी, लेकिन कहानियां खत्म नहीं होंगी और हर कहानी एक से एक।
और ऐसा ही मंदिर आपको आ, आ, और भी प्राचीन खोखन में मिलेगा, जहाँ पे वो कहते हैं मोहरे भी हैं आ, सोने के, चांदी के और अष्ट धातु के। और इसका जो मेन मंदिर है ऐसा वो टिहरी में है। तो तीन तो हमारे को पता है। तो जो भोलेनाथ जी थे वो इसलिए भोलेनाथ जी थे, उन्होंने थोड़ी सी माफ़ी दे दी होगी, क्योंकि आपको पुष्कर में और हिमाचल में तीन चार जगह पे ब्रह्मा जी के मंदिर मिल जाएंगे।
मलेशिया में भी है एक मेरे ख्याल से, या सिंगापुर में और पुष्कर में तो है ही, और तीन चार यहाँ पर हैं तो छह हो गए।
मलेशिया में हो सकता है। हाँ जी, जी हाँ।
तो अब हम छह ब्रह्मा मंदिरों को तो जानते हैं। अगर आप ब्रह्मा जी के और किसी मंदिर को जानते हैं जहाँ पूजा होती हो तो हमें ज़रूर लिख के बताएं, क्योंकि छह से ज़्यादा देखते हैं कहाँ तक नंबर पहुँचता है। तो आइए आपको अंदर दिखाते हैं मूर्ति और आपको दिखाते हैं पास से ये कितनी खूबसूरत जगह है। चलिए आप आगे चलिए, हम आपके पीछे पीछे आएंगे।
धक्का नहीं देना, धक्का नहीं देना।